किसी भी कीमत में अपनी बेटियों को हम स्कूल नहीं भेजेंगे। आखिरकार bihar सरकारी स्कूल के पेरेंट्स ये बातें क्यों कह रहे हैं? नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. Bihar शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव kk pathak के एक आदेश के बाद bihar सरकारी स्कूल के जितने भी माता-पिता हैं वो अपनी बच्चियों को स्कूल नहीं भेजने की बात कर रहे हैं। उनका कहना है कि कुछ भी हो जाए, हम किसी भी हाल में अपनी बच्चियों को स्कूल नहीं भेजेंगे। एक तरफ जहां bihar शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव kk pathak bihar की शिक्षा व्यवस्था को सुधारने में लगे हैं, bihar की लचर शिक्षा व्यवस्था को बेहतर करने में लगे हैं, तो वहीं दूसरी ओर kk pathak के कई आदेशों की आलोचना भी आए दिन होते रहती है। kk pathak आए दिन सुर्खियों में बने हुए हैं। kk pathak और राजभवन की तकरार की खबरें तो अभी सामने आई ही थी कि अब सरकारी स्कूल में पढ़ रही बच्चियों के माता-पिता भी अब kk pathak के आदेशों की अवहेलना करते हुए नजर आ रहे हैं। bihar के जमुई जिले के बरहट पंचायत के स्कूलों में नौवीं कक्षा में नामांकन के लिए शिक्षा विभाग की अनिवार्यता लड़कियों के शैक्षणिक भविष्य के लिए दुविधा का कारण बन रही है। अभिभावक शिक्षा विभाग के इस निर्देश पर नाराजगी जताते हुए सीधे तौर पे कह रहे हैं कि हम अपनी लड़कियों को घर से दूर स्कूल पढ़ने के लिए नहीं भेजेंगे, चाहे उनकी पढ़ाई क्यों ना बंद हो जाए। विभाग के फैसले और अभिभावकों की चिंता में के बीच फंसी लड़कियों की स्थिति बेहद ही दयनीय है। इसका एक ताज़ा उदाहरण प्रखंड के राजकीय शुक्रदास उच्च विद्यालय में देखने को मिला है। नुमर पंचायत की लड़कियों ने रोते हुए प्रिंसिपल से गुहार लगाई और बरहट पंचायत और नुमर पंचायत की सीमा पर स्थित बरहट पंचायत के इस स्कूल में हमारा नामांकन कर दीजिए। प्रधान अध्यापक के नियमों का पालन करने पर जोर दिया और इस मामले पर खंड विकास अधिकारी और उच्च अधिकारी से चर्चा करने का सुझाव दिया। लड़कियां अपने माता-पिता के साथ खंड कार्यालय पहुंची, लेकिन अधिकारी अनुपस्थित रहे। बताया गया कि सभी पदाधिकारी चुनाव कार्य में व्यस्त हैं। नौवीं कक्षा में नामांकन कराने पहुंची लड़कियों के समूह, जिसमें संगम कुमारी, अंजनी कुमारी, प्रीति कुमारी, बिंदु कुमारी, प्रतिमा कुमारी, खुशबू कुमारी और तमाम लड़कियों ने बताया कि हमने अपने गांव से आठवीं की पढ़ाई पूरी की है। नौवीं कक्षा में दाखिल के लिए पास के लिए ही प्लस टू शुक्रदास हाई स्कूल जाने पर प्रिंसिपल ईला कुमारी ने बताया कि विभाग के पत्र में स्पष्ट लिखा है कि आपके स्कूल के बच्चों का दाखिला नहीं हो सकता है, केवल बरहट पंचायत के बच्चों का ही नामांकन होना है। उन्होंने बताया कि आपके विद्यालय का admission plus two high school Pancheshwari में होगा। विद्यार्थियों ने बताया कि पंचेश्वरी हमारे घर से दो किलोमीटर दूर जंगल की ओर है, रास्ता सुनसान है, यहाँ अक्सर शराबी और उत्पात मचाने वाले लोग रहते हैं, जिसमें डर का भय है।
आप देख सकते हैं कि अभिभावकों ने जोर देकर कहा है कि अगर लड़कियों को जंगल के इलाके में पढ़ने के लिए भेजा जाएगा तो डर की स्थिति बनी रहेगी। उनके घर की इज्जत है और उसे बचा के रखना उनके लिए बेहद ज़रूरी है और ये अहमियत भी है। उन्होंने सवाल किया कि आप जब इज्जत ही नहीं रहेगी तो पढ़ाई कराने का क्या फ़ायदा। इस मामले को लेकर प्लस टू शुक्रदास हाई स्कूल की प्राचार्य ईला कुमारी ने बताया कि विभाग ने आवंटित स्कूलों में नामांकन लेने का आदेश दिया है। उन्होंने बताया कि इस नियम के कारण कई छात्रों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। तो आप देख सकते हैं kk pathak ने फरमान तो जारी कर दिया है, लेकिन उनके फरमान से bihar में खास करके ऐसे गांवों में जहां पर लड़कियों को पढ़ने के लिए पहले से ही बेहद ही मुश्किलों का सामना करना पड़ता है, ऐसे में अगर स्कूल की दूरी इतनी रहेगी तो लड़कियां कैसे पढ़ने जाएंगी। माँ बाप ने तो साफ-साफ कह दिया कि लड़कियों पढ़ेंगी नहीं, घर में बैठी रहेंगी, लेकिन वो स्कूल नहीं जाएंगी। अब देखना होगा कि जहां एक तरफ लड़कियां रो रही हैं पढ़ने के लिए, इस पर अब शिक्षा विभाग क्या करता है और अगर kk pathak तक ये बात पहुंचती है तो kk pathak इस पर अब क्या एक्शन लेंगे, ये देखना होगा। फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही।